आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी में कोरोना वायरस का संक्रमण दिन ब दिन तेजी से बढ़ता जा रहा है। बुधवार को भी कोरोना संक्रमण के 240 से अधिक मामले दर्ज किए गए। ताजनगरी में लगातार बढ़ते मामलों पर साइंटिफिक पैथोलॉजी के मैनेजिंग डायरेक्टर और आईएमए सदस्य डॉक्टर अशोक शर्मा ने चिंता जाहिर करते हुए लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है।
इस समय हमारे साथ मौजूद है साइंटिफिक पैथोलॉजी के managing director doctor Ashok Sharma ji. आइए उनसे जानते हैं कि क्या कुछ जो हालात हैं उस पर क्या कुछ उनका मानना है, क्या कुछ कहना है।
धन्यवाद अनिल। ये इस समय की स्थिति बहुत ही भयंकर है। हम समझते तो ये रहे थे कि ये आएगा, बढ़ेगा, सब कुछ होगा, लेकिन जिस हिसाब से ये बढ़ रहा है, बेहिसाब बेलगाम बढ़ रहा है और लीप्स एंड बाउंड्स में से जा रहा है, और हम अभी तक मतलब नींद से जागे नहीं हैं, कुछ अलसाए हुए से लग रहा है कि हाँ हमें रोकना है। यहाँ तो हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि सेल्फ क्वारंटाइन करने के लिए पब्लिक को भी आगे आना पड़ेगा। गवर्नमेंट बहुत प्रोटोकॉल बनाती है, ये करो वो करो, क्या हम अपनी जिम्मेवारी नहीं समझे? हम अपने परिवार की, अपनी, अपने परिवार की, अपने शहर की, अपने देश की जिम्मेवारी हम नहीं लेंगे तो कौन आके लेगा? और इतनी छोटी सी चीज़ की क्या आप सोशल डिस्टेंसिंग रखिए, मास्क पहनिए, और एन नाइन्टी फाइव मास्क ही है जो आपको बचाएगा। अगर खुदा ना करे किसी परिवार में एक जना भी जाता है तो उस परिवार पे कितनी बड़ी विपदा है। बाकी सारे परिवारों में से सब कुछ नहीं जा रहा है, लेकिन वो परिवार के लिए तो सब कुछ चला जाता है। कई बार कमाने वाला इंसान चला जाता है, कई बार छोटा बेटा चला जाता है, कई बार बड़े बुजुर्ग चले जाते हैं। तो भैया इस समय तो ये सोच के चलें कि कोरोना को हंड्रेड परसेंट कंट्रोल करना है, और उसको करने के लिए सारी चीज़ें, पहले आपने क्या ऐसा नहीं किया था कि घरों में बैठ के सारा काम निकाल लिया था? सारी चीज़ें आपको मिल गई थी, सब्जी मिल गई थी, दवाइयाँ मिल गई थी, खाना मिल गया था, सब कुछ हो गया था आपको। और आप आज की तारीख में इतने पगला रहे हैं कि पता नहीं बिना किसी भय के, बिना किसी कंसर्न के पूरे शहर में इधर से उधर घूम रहे हैं। ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर हम ही अपनी जिम्मेवारी नहीं उठाएंगे तो कौन विदेश से आके कोई हमारी जिम्मेवारी उठाएगा? वैक्सीन भी अवेलेबल है, दवाइयाँ भी अवेलेबल हैं। हमसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हम क्वारंटाइन हो, भीड़ भाड़ में ना जाएं, मास्क हंड्रेड परसेंट पहने। बस इतना ही कहना है कि यहाँ पे अगर रोक नहीं लगाई तो शहर, हमारा शहर भी वुहान शहर बनने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी।
सर, लगातार मामले बढ़े हैं। पहले जो संख्या थी वो डबल डिजिट में थी, फिर ये ट्रिपल डिजिट में आई है। अगर आज की बात करें तो 246 मामले, कितनी बड़ी बात है?
ये बहुत ज़्यादा सीरियस बात है। इससे ज़्यादा अब और क्या होगा, अब समझ में ये नहीं आ पा रहा कि सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास एक दिन के अंदर हमारे देश में आ रहे हैं तो वो पाँच पहुँचेंगे या दस पहुँचेंगे, ये पूरा का पूरा देश इससे ग्रसित हो जाएगा। दूसरे देशों से भी हम अपनी वो नहीं ले पा रहे, सीख नहीं ले पा रहे और इस चीज़ को इतना ईजी समझ रहे हैं, वो है नहीं। और ये वायरस जो कि हम सोच रहे थे कि तेज़ भागता तो है, शायद मारता कम है, अब तो स्थिति बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही है। ये खतरनाक अपने आप को बहुत ज़्यादा खतरनाक बना के लेकर आया है, म्यूटेंट होके आया है, तो इसकी मोर्टेलिटी रेट भी कम नहीं होगी, पहले से ज़्यादा ही होगी।
सर, जिस तरीके से स्ट्रेन बदला है, ऐसे में कहीं ना कहीं मारक क्षमता भी इसकी थोड़ी बड़ी है। अगर पहले ये था कि मुंह का स्वाद बदल जाएगा, टेस्ट नहीं आएगा, सुगंध नहीं आएगी, लेकिन ना मुंह का स्वाद बदल रहा है ना टेस्ट बदल रहा है। और आदमी को जब निमोनिया हो जाता है तब उसको पता चलता है जांच में कि वो कोरोना पॉजिटिव है। आज की डेट में अगर बात करें तो कुल ऐसे जिला अस्पताल की अगर हम लोग बात करें तो जहां पहले 200 से 300 मरीज प्रतिदिन जांच करा रहे थे, आज की डेट में 600 साढ़े छः सौ लोग प्रतिदिन जांच करा रहे हैं। और, और अगर बात करें आंकड़ों की, 100, 200, 250, अब हम उस कतार में आके खड़े हो गए।
आपके दो प्रश्न थे कि हमारा मुंह का स्वाद बदला नहीं बदला। इस समय जो साइन सिम्टम्स हैं वो इतने फ़र्क हैं कि यही नहीं समझ में आता। एट्टी, सेवेंटी, एट्टी परसेंट तो लोग बात कहते हैं कि मुझे कुछ हुआ ही नहीं है, कोई साइन सिम्टम नहीं है, और वो कैरियर भी है, उनको इन्फेक्शन हो भी गया है, आज उनके सिम्टम्स नहीं आए, कल परसों तरसों के अंदर वो बिल्कुल फुल फ्लेजेड सिम्टम आ जाएंगे। दूसरा ये है स्वाद बदलने वाली बात है, ठीक है अगर हमारे को कुछ ऐसे इंडिकेशन मिलते हैं तो फ़ौरन ही टेस्ट कराएं, लेकिन ये सोचना कि हम, आ, हमारे को कुछ नहीं हो रहा, ये सुसाइडल है।
सर, अगर बात करें वेंटिलेटर्स को लेकर, हॉस्पिटल्स को लेकर, बेड्स को लेकर, इस समय आज की करंट की स्थिति अगर जो हमारे पास आंकड़े आ रहे हैं, लगभग लगभग ज़्यादातर जो कोविड हॉस्पिटल है वो लगभग लगभग फुल होने की कगार पर है, और जो सरकारी हॉस्पिटल है उसमें भी अब जो बेड की संख्या है वो भी लगभग लगभग दो चार दिन में फुल होने की कगार पर है। ऐसे में वैकल्पिक व्यवस्थाएं नज़र नहीं आ रही हैं।
वैकल्पिक व्यवस्थाएं वास्तव में नज़र नहीं आ रही हैं, टोटल ब्रिम पे पहुंच गए हैं। जैसे हम बाल्टी में पानी भरते हैं और पूरा पानी भर गया होता है लबालब, वो फिर फैलना शुरू होता है। वही स्थिति आ चुकी है। उसमें और कितने हम साधन बनाएंगे कि क्या रेलवे को बुलाएंगे कि वहाँ उनके प्लेट वो बनाए जाएं, डिब्बो डिब्बे लगाए जाएं, या होटलों को खाली कराया जाए। ये सोचने का वक्त है कि इस पर भी अभी से ही पूरा का पूरा प्रयास करना चाहिए और जितना भी हो सकता है मैक्सिमम बेड्स की व्यवस्था करनी चाहिए, क्योंकि ये जो हमें टिप ऑफ the iceberg दिखाई दे रहा है, मात्र दो पॉइंट या पाँच परसेंट चीज़ दिखाई दे रही है, अस्सी से नब्बे प्रतिशत तक उतने ज़्यादा पॉजिटिव केसेस हमारे शहर में हैं, उनका संभालना असंभव हो जाएगा।
तो ये थे हमारे साथ आईएमए सदस्य और साइंटिफिक पैथोलॉजी के managing director doctor Ashok Sharma, जिन्होंने कहा है कि हमारा जो इस समय देश है वो कोरोना वायरस से जो जो लड़ाई लड़ रहा है वो वो एक भयंकर लड़ाई है, जिसमें जब तक हम लोग एक साथ खड़े नहीं होंगे, हम जो गाइडलाइंस है उसका पालन नहीं करेंगे और जो प्रोटोकॉल जो सरकार द्वारा जारी किए गए उनका पालन नहीं करेंगे, अपने आप खुद पर कंट्रोल नहीं रखेंगे, तो कहीं ना कहीं हम ये जीती हुई लड़ाई हार सकते हैं। जो जो कि हालात हैं जो शहर के अगर लगातार हॉस्पिटल्स में मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और जितनी मेन पावर है, जो जो अगर बात करें फैकल्टी को लेकर या फिर बात करें स्वास्थ्य विभाग की मेन पावर को लेकर, कहीं ना कहीं वो, वो भी एक हद के बाद हाथ खड़े कर सकती है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं खुद पर कंट्रोल करना बेहद ज़रूरी होगा। सा, साथ ही ध्यान रखना होगा खुद का भी और अपने परिवार का भी। अपने साथी अनूप बघेल के साथ अनिल कुमार सिंह, Sea News Agra.